हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे बावजूद का english meaning क्या होता है। बावजूद का english meaning होता है डिस्पाइट। डिस्पाइट इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, trains are still running despite the snow. उदाहरण, बर्फबारी के बावजूद ट्रेनें अभी भी चल रही हैं। इस एग्जाम्पल में डिस्पाइट का मतलब है बावजूद। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इसके अलावा का english meaning क्या होता है। Thank you.